Hello my dear student, welcome to my channel. So आज की क्लास में बेसिकली हम सर्कल की एक्सरसाइज 10.1 स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। सो, कल की क्लास में बेसिकली मैंने सर्कल की कुछ जो डेफिनेशन रह गई थी वो कराई थी, ठीक है। सो, मैं चाहूँगी सबसे पहले कि अगर आप ये वाली वीडियो देख रहे हैं ना, तो इससे पहले जो दो मैंने Introduction वाली वीडियो बनाई है ना, आप वो ज़रूर देखें, जिसके अंदर मैंने सर्कल की जितनी भी डेफिनेशंस हैं वो कराई हैं, ठीक है। सो, मैं चाहूँगी पहले आप वो दोनों वीडियोस देखें, तब आप ये वाली वीडियो देखें, ताकि आपको अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। और ख़ास करके कल वाली तो ज़रूर देखें, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं अपने आज के lecture से। सो, जो एक्सरसाइज 10.1 में बेसिकली दो ही क्वेश्चंस हैं, एक तो फिल इन दी ब्लैंक्स है और एक ट्रू फॉल्स है, बेसिकली बच्चों वाला खेल है, ठीक है। सो, हम स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। सो, पहला क्वेश्चन में बेसिकली क्या है, फिल इन दी ब्लैंक्स है। जहाँ ये पे यहाँ जहाँ पे ये खाली जगह है वहां आपको बताना है क्या आएगा, ठीक है। अब देखिए पहला क्या है, पहला फिल इन दी ब्लैंक क्या है, the centre of a circle lies in dash of the circle. और आपको यहाँ पे देखो दो ऑप्शन भी दे रखे हैं, एक्सटीरियर या इंटीरियर। बेसिकली इन दोनों में से कोई आंसर है। सो आपको ने इसने क्वेश्चन ने क्या पूछा है, the centre of a circle. आपको पता है ये एक सर्कल है, ठीक है, और ये क्या होता है, इसका सेंटर होता है। यस, जो ये सेंटर है, मैंने आपको कल के lecture में बताया था कि जो ये सेंटर है वो सर्कल के कहाँ है, अंदर लाए कर रहा है। सर्कल के कहाँ लाए कर रहा है, अंदर लाए कर रहा है, मतलब ये सर्कल के इंटीरियर में है, अंदर है। तो हम क्या कहेंगे यहाँ पे, जो सेंटर ऑफ अ सर्कल कहाँ लाए करता है, इंटीरियर। ये वाला आंसर है, तो आप लिख दीजिए यहाँ पे इंटीरियर, ठीक है। अब देखिए next fill in the blank क्या है, a point whose distance from the centre of a circle is greater than its radius lies in dash of a circle. आपको बताना है यहाँ पे क्या आएगा। बेसिकली दो ऑप्शन सेम आपको दे रखे हैं, इनमें से ही कोई आंसर है। अब समझिए बेसिकली क्या दे रखा है, मैं इसी में ही आपको बता देती हूँ। ये एक सर्कल है और ये सपोज करो सेंटर है। इसने क्या कहा है, एक ऐसा point, a point whose distance from the centre of a circle is greater than the radius. मतलब बेसिकली एक ऐसा पॉइंट दे रखा है जिसका जो डिस्टेंस है ना वो क्या है, रेडियस से ज्यादा है। आपको पता है रेडियस क्या है, लेट सपोज करो ये एक पॉइंट ले लिया ए, आपको पता है ये ओ ए किसके इक्वल है, आर के इक्वल है। इसने क्या कहा है, ऐसा पॉइंट जिसका डिस्टेंस ना इस रेडियस से ज्यादा है वो कहाँ लाए करेगा? मैंने आपको कल के लेक्चर में बताया था, ऐसा बेसिकली ऐसा पॉइंट जिसका डिस्टेंस रेडियस से ज्यादा हो वो कहाँ लाए करता है? सर्कल के बाहर लाए करता है। जैसे मान लो लेट सपोज करो आपने यहाँ पे कोई पी पॉइंट ले लिया, तो मैं इस ओपी को जब मैं ज्वाइन करूंगी, जब मैं इस ओपी को ज्वाइन करूंगी, जो ये ओपी डिस्टेंस है ये बेसिकली ग्रेटर है ना रेडियस से, ये जो ओपी डिस्टेंस है ये ग्रेटर है ना यही रेडियस से। सो आपसे यही तो बोला है, a point whose distance from the centre of a circle is greater than its radius lies in, कहाँ लाई कर रहा है? ये सर्कल के बाहर लाई कर रहा है, that means exterior में लाई कर रहा है, बाहर लाई कर रहा है। सो आप लिखेंगे एक्सटीरियर, क्या लिखेंगे? Exterior. Next question is the longest chord of a circle is a dash of a circle. आपको, मैंने आपको जो पहले वाली Introduction क्लास थी मैंने आपको बताई थी लॉन्गेस्ट कॉर्ड कौन सी होती है, मैंने आपको बताया था जो डायामीटर होती है ना वो क्या होती है, लॉन्गेस्ट कॉर्ड होती है एक सर्कल की। क्या होती है? लॉन्गेस्ट कॉर्ड होती है। सो इसका आंसर क्या है? The longest chord of a circle is a diameter of a circle. देखो मैं तभी आपको कह रही हूँ, अगर आपने मेरे कल और जो फर्स्ट वाला जो Introduction lecture है, अगर आपने वो वाले दोनों मेरे लेक्चर देखे हुए हैं तो आपके लिए ये फिल इन दी ब्लैंक्स करना बहुत ही आसान है, ठीक है। सो अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मैं इसको एक बार रब कर दूं जो साइड में लिखा है मैंने, इसको भी कर देते हैं। So the next question is, <coughs> sorry, next question is an arc is a dash when its ends are the ends of diameter. Question क्या कहा है? An arc, an arc is a dash when its ends are the ends of the diameter. मैंने कल आपको एक semi circle chapter, semi circle की डेफिनेशन बताई थी, यस और नो। सो मैंने आपको क्या कहा था, सेमी सर्कल बेसिकली क्या होता है? सेमी सर्कल क्या होता है? जब एक सर्कल डायामीटर के अलोंग कट होता है, जब एक सर्कल डायामीटर के अलोंग कट होता है, जो वो फिगर बच जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, जो रिजल्टिंग फिगर्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, सेमी सर्कल कहते हैं। मतलब ये क्या है आपका, एक सेमी सर्कल है। ये क्या है, एक आपका सेमी सर्कल है। आपको पता है ये क्या है, एक डायामीटर है। सो ये क्या है, एक डायामीटर है। लेट ये ए कर लो, ये पॉइंट बी। सो इसके एंड्स क्या है, बेसिकली डायामीटर के हैं, इसके एंड्स क्या है, डायामीटर के हैं। सो इसका आंसर क्या आएगा, एन आर्क। ये बेसिकली आर्क क्या है, ये एक सेमी सर्कल है when its ends are the ends of the diameter. So इसका आंसर क्या आएगा, सेमी सर्कल आएगा। क्या आएगा, सेमी सर्कल आएगा।
नेक्स्ट देखिए, segment of a circle is the region between an arc and dash of the circle. मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था सेगमेंट बेसिकली क्या होता है, ऐसा रीजन जो किसके बीच में लाए करे, आर्क और कॉर्ड के बीच में लाए करे, तो हम उसे क्या कहते हैं, सेगमेंट कहते हैं। सो यहाँ पे क्या आएगा, segment of a circle is the region between an arc and chord of the circle and chord of the circle. अब देखिए next fill in the blank, a circle divides the plane on which it lies in dash parts. So आपको पता है जो ये कंप्यूटर स्क्रीन है, जो ये एक स्क्रीन है, ये बेसिकली क्या है, एक प्लेन है, यस और नो? ये क्या है, एक प्लेन है। सो, इसने क्या कहा, सो क्वेश्चन क्या है, so next fill in the blank क्या है, a circle divides the plane on which it lies in dash parts. So let's suppose करो ये क्या है, एक सर्कल है, ठीक है। एक सर्कल जो होता है ना, बेसिकली एक प्लेन को ना तीन पार्ट्स में डिवाइड करता है। एक तो देखो ये सर्कल के अंदर वाला पार्ट, एक इस सर्कल के बाहर वाला पार्ट, और एक होता है ये सर्कल के जो ऊपर वाला, ये ऑन the circle वाला होता है। तो कितने, सॉरी, तो कितने पार्ट में एक प्लेन बेसिकली, एक सर्कल बेसिकली प्लेन, प्लेन को कितने पार्ट में डिवाइड करता है, तीन पार्ट में डिवाइड करता है। एक तो सर्कल के अंदर वाला पार्ट, एक सर्कल के बाहर वाला पार्ट और एक सर्कल के ऊपर वाला पार्ट, ठीक है sir, on the circle. So कितने पार्ट में डिवाइड किया, थ्री पार्ट्स में। कितने पार्ट्स में डिवाइड किया, थ्री पार्ट्स में। अब देखे हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और वो क्या है, राइट ट्रू और फॉल्स आपको बताने कि इनमें से क्या ट्रू है और क्या फॉल्स है। सो, पहला देखिए, line segment joining the centre, line segment joining the centre to any point on the circle is a radius of the circle. तो अब देखो क्या कहा है इसने, लाइन सेगमेंट, ये आप सेंटर ले लो, line segment joining the centre to any point on the circle, ये क्या होता है आपको पता है, एक सेंटर से, अ, सरकमफ्रेंस तक का जो डिस्टेंस होता है वो क्या होता है, रेडियस होता है। सो यही तो इसने क्या, यही तो इसने कहा है, line segment joining the centre, line segment joining the centre to any point on the circle is a radius of a circle. Yes, ये बिल्कुल सही चीज है। तो आंसर क्या होगा, ट्रू होगा। आंसर क्या होगा, ट्रू होगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, a circle has only finite number of equal chords. अब ये क्या चीज सही है, finite number of equal chords. अब बताओ, मैंने आपको ये पिछले लेक्चर में आपको एक चीज बताई थी, एक सर्कल के ऊपर ना हमेशा कितने पॉइंट्स होते हैं, एक सर्कल के ऊपर हमेशा इनफाइनाइट पॉइंट्स होते हैं, मैंने आपको बताया था। तो अगर एक सर्कल के ऊपर इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं तो हमें कितनी भी लेंथ की, हमें अगर मान लो हमें दे रखा है कि हमें कॉर्ड बनानी है, हमें एक ऐसी लाइन से, बेसिकली कॉर्ड एक लाइन सेगमेंट ही तो होती है, हमें एक लाइन सेगमेंट बनानी है 5 यूनिट्स की। तो आपको पता है एक सर्कल के ऊपर क्या होते हैं, इनफाइनाइट पॉइंट्स होते हैं। तो आप 5 यूनिट की कितनी भी इनफाइनाइट कॉर्ड बना सकते हैं। लेट सपोज करो मैंने ये एक ले ली 5 यूनिट की, ठीक है। लेट सपोज करो मैंने एक ये ले ली 5 यूनिट की। लेट सपोज करो एक फाइनाइट, एक 5 यूनिट की ये बन गई। ऐसे कित, ऐसे अभी तो मैंने सिर्फ 3 बनाई है, ऐसे इनफाइनाइट पॉसिबल है। लेट सपोज करो मैंने एक ये ले ली, लेट सपोज करो ये भी 5 यूनिट की है, ठीक है। लेट सपोज करो ये भी 5 यूनिट की है। तो आपके पास कितनी भी लेंथ की आपको दे रखा हो, ऐसी हम इनफाइनाइट कॉर्ड बना सकते हैं इक्वल लेंथ की। तो क्या लिखा हुआ है, a circle has only finite number of equal chords. ये बात तो बिल्कुल गलत है। क्यों हम infinite number of equal chords बना सकते हैं? क्योंकि एक सर्कल पे कितने पॉइंट्स होते हैं, इनफाइनाइट पॉइंट्स होते हैं। कितने पॉइंट्स होते हैं, इनफाइनाइट पॉइंट्स होते हैं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन। सो नेक्स्ट क्या है, मैं इसको रब कर देती हूँ पहले। So next question is, if a circle is divided into 3 equal arcs then each is a major arc. अब आपको बताना है क्या ये चीज ट्रू है क्या। तो question is, if a circle is divided into 3 equal arcs, so let suppose करो ये एक सर्कल है, ठीक है। मैंने सर्कल को क्या किया, 3 इक्वल आर्क्स में डिवाइड कर दिया। तो लेट सपोज करो एक पॉइंट मेरा यहाँ है ए, लेट सपोज करो एक मेरा पॉइंट यहाँ पे है बी, और एक मेरा पॉइंट यहाँ पे क्या है, सी है। तो कितने हो गए देखो, एक ये आर्क हो गई इक्वल, एक ये इक्वल आर्क हो गई। अभी आप मान लो, देखो आपको लग नहीं रहा यहाँ पे इक्वल है, ये बड़ी छोटी लग रही है, लेकिन मान के चलो ये क्या है, तीनों की तीनों इक्वल आर्क है, ठीक है। मान के चलो ये तीनों की तीनों क्या है, इक्वल आर्क्स है।
तो इसने क्या कहा है, if a if a circle is divided into equal arcs then each is a major arc. अच्छा, मैं आपको ना एक मैंने पिछले लेक्चर में एक चीज नहीं बताई, अगर एक आर्क को, अगर एक आर्क को बेसिकली मेजर आर्क होना है ना, अगर एक आर्क को क्या होना है, मेजर आर्क होना है, तो उसका जो डिग्री मेजर होना चाहिए ना, उसका जो डिग्री मेजर होना चाहिए ना, वो क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन क्या होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए। या आप बोल सकते हो जो उसका डिग्री मेजर ग्रेटर देन किससे होना चाहिए, सेमी सर्कल से होना चाहिए। आपको पता है सेमी सर्कल का जो डिग्री मेजर होता है 180 डिग्री होता है, ठीक है। सो हम एक आर्क को मेजर आर्क कब कहेंगे, जब उसका जो डिग्री मेजर होगा ना वो ग्रेटर देन होगा 180 डिग्री से। और आपको पता चल रहा है, देखो इनमें से क्या कोई भी आर्क, इनमें से क्या कोई भी आर्क सेमी सर्कल है, इनमें से कोई भी आर्क आपको पता है किसी का भी जो डिग्री मेजर है, आप इस आर्क का ले लो, चाहे इस आर्क का ले लो, चाहे इस आर्क, आर्क का ले लो, किसी का भी जो डिग्री मेजर होगा ना वो 180 से ज्यादा नहीं होगा, वो 180 डिग्री से ज्यादा नहीं होगा। तो ये तीनों की तीनों ना मेजर आर्क नहीं है, ये तीनों की तीनों क्या है, माइनर आर्क है। ये तीनों की तीनों क्या आर्क है, माइनर आर्क है। सो ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, फॉल्स हो गया। ये क्या हो गया, फॉल्स हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a chord of a circle which is twice as long as its radius is a diameter of a circle. क्या कहा है question, a chord of a circle which is twice as long as its radius, क्या वो एक डायामीटर है? बेसिकली ये सही तो कह रहा है, आपको पता है जो डायामीटर होता है, जो डायामीटर होता है वो ट्वाइस होता है ना रेडियस का, मैंने ये आपको पिछले लेक्चर में बताया था। तो ये यही तो कह रहा है, तो ये यही तो कह रहा है a chord of a circle, ऐसी कॉर्ड सर्कल की जो क्या है, ट्वाइस है रेडियस की, तो वो क्या है, डायामीटर है। हम यस बिल्कुल, तो ये क्या है, ये क्या है, ट्रू है, ये क्या है, ट्रू है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है, सेक्टर इज अ रीजन। मैंने ये कल के लेक्चर में आपको सेक्टर बताया था। सो क्या कहा है, sector is a region between the chord and its corresponding arc. ये सही बात है। देखो मैंने आपको पिछ-, कल के लेक्चर में बताया था सेक्टर क्या होता है, region between the two radii, दो रेडियाई और एक आर्क के बीच का जो रीजन होता है ना, हम उसे सेक्टर कहते हैं। लेकिन ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है sector is a region between the chord and the corresponding arc. ये तो बिल्कुल ही गलत है। और मुझे बता सकते हो ये किसकी डेफिनेशन है, बेसिकली सेक्टर की जगह पे यहाँ क्या लिखा होना चाहिए था, आप मुझे बता, बता सकते हो? बेसिकली आपको पता है कॉर्ड और आर्क के का, आर्क के बीच का जो रीजन होता है ना, वो किसमें होता है? वो सेगमेंट में होता है। Segment is basically a region between the chord and a corresponding arc. So ये क्या है? ये गलत है, ठीक है। ये क्या है? फॉल्स है। सेक्टर में कॉर्ड और आर्क के बीच का रीजन को हम सेक्टर नहीं कहते, ठीक है। अब नेक्स्ट और लास्ट, इसने क्या कहा है? A circle is a plane figure. Plane figure basically क्या होता है? टू डी फिगर। और ये, ये चीज बिल्कुल सही कही है इसने, ये चीज इसने बिल्कुल सही कही है। एक सर्कल क्या होता है? प्लेन फिगर होता है। तो ये क्या है? सॉरी, ये क्या है? ट्रू है। ये क्या है? ट्रू है। सो ये थे आपके दो ही क्वेश्चन फर्स्ट एक्सरसाइज में। अब हम कल के लेक्चर में कुछ तीन या चार थ्योरम्स और करेंगे, फिर हम अपनी सेकंड एक्सरसाइज पे बढ़ जाएंगे, ठीक है। सो मिलते हैं हम अपने कल के लेक्चर में।